तो ये गाड़ी का मैंने बम्पर निकाल रखा है और निकाला इसलिए है क्योंकि मुझे इसका कंडेंसर जो है वो क्लीन करना है। कंडेंसर जो होता है आपके AC सिस्टम में बहुत मेजर रोल प्ले करता है आपकी AC की जो कूलिंग एफिशिएंसी है उसको बढ़ाने में, साथ में ओवर हीटिंग को रोकने के लिए, क्योंकि इसका बेसिक काम यही होता है जो हीट होती है उसको डिस्पेंस करता है एटमॉस्फेयर में। तो इसके अंदर में फिन्स लगे रहते हैं और इसमें गंदगी चिपक जाती है, जैसे देख रहे हैं बग्स वगैरह चिपक जाते हैं, धूल मिट्टी चिपक जाती है, क्योंकि ये फ्रंट लाइन वॉरियर है आपकी गाड़ी में। बम्पर के बाद में सबसे पहला मतलब जो पार्ट आता है वो कंडेंसर ही आता है और इसमें मिट्टी वगैरह बहुत चिपकी रहती है। तो गर्मियाँ आने से पहले एक बार हमारे को एक क्लीनिंग कर लेनी चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि अभी मैं केमिकल का यूज़ कर रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है आप केमिकल का यूज़ करें। आप नॉर्मली अगर वाटर स्प्रे कर देते हैं इसके ऊपर में पानी एक बार मतलब डलवा लेते हैं तब भी अच्छा रहता है, बट मैं अभी केमिकल से आपको क्लीन करके दिखा रहा हूँ। तो जो मैं केमिकल यूज़ कर रहा हूँ ये नॉर्मल आपको किसी भी AC की दुकान में जाएंगे, कॉइल क्लीनर करके नाम से आता है कि कॉइल क्लीनर हमारे को चाहिए और ये बहुत सस्ते रेट में मिल जाता है। ये एक के जी की पैकिंग में है तो लगभग दो सौ रुपये इस पर एम आर पी लिखा है, हालांकि सौ रुपये की ये बॉटल मिल जाती है और एक बॉटल आपकी लगभग चार से पाँच बार कम से कम यूज़ हो जाएगी, मतलब minimum four to five times. और इससे आप घर के AC की भी क्लीनिंग कर सकते हैं और गाड़ी के AC के कंडेंसर वगैरह की, कॉइल वगैरह की क्लीनिंग कर सकते हैं। तो दोनों पर्पज़ में ये यूज़ हो जाता है और बहुत एफिशिएंटली ये क्लीन करता है। तो एक मैंने बॉटल ले रखी है, आप अगर किसी और बॉटल का या स्प्रेयर का यूज़ कर सकते हैं तो अच्छा रहेगा। ये प्योर जुगाड़ टाइप मैंने बना रखा है। अगर आपके पास में जैसे कॉलिन वगैरह होता है ना स्प्रे करने के लिए, तो उस टाइप की कोई बॉटल है तो उसमें आप इसको केमिकल को डाल सकते हैं। ध्यान रखिएगा इसमें हाथ वगैरह टच मत करिएगा, सही नहीं होता है, टॉक्सिक होता है। और ज़्यादा क्वांटिटी में आपको नहीं लेना, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ एम एल के करीब में बहुत होता है, बहुत ज़्यादा। तो अभी टैप वाटर इसमें डाल सकते हैं और टैप वाटर मतलब इससे लगभग तीन से चार गुना, चार से पाँच गुना भी आप डाल सकते हैं, जित-, जितना आपका लग रहा है कि कॉइल जितनी गंदी हो आपकी उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। और ये बहुत अच्छी तरह से क्लीन कर देता है। कारण इसके साथ में क्लीन करने का ये है क्योंकि जो आपकी कॉइल होती है, कंडेंसर हो गया या कॉइल होगी, जिस तरह की भी ये चीज़ें रहती हैं, ये ब्रश वगैरह से साफ़ करने में थोड़ा एफिशिएंस नहीं होता है, मतलब एफिशिएंटली क्लीन नहीं हो पाता है क्योंकि फिन्स वगैरह टेढ़े होने का चांस रहता है। तो ये क्या है, बड़ी आसानी से आपका क्लीन कर देगा। तो इसको शेक कर लेना अच्छे से, पानी को मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद में ये आपका रेडी टू यूज़ है। बस इसमें मेरे को एक छेद लगाना है। अगर आप मतलब किसी स्प्रेयर का यूज़ कर रहे हैं तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। जैसे गार्डन स्प्रे आते हैं ना, मतलब गार्डन स्प्रे बॉटल टाइप की रहती है, उससे बहुत बढ़िया होता है। तो अभी तो ये मैंने जुगाड़ बनाया है, मतलब खाली यहाँ से निकलेगा थोड़ा सा मतलब सॉल्यूशन हमारा। और इसको करना कुछ नहीं है, सिंपल आपको इसके ऊपर में फेंक देना है, मतलब कॉइल के ऊपर में आप जो भी आपका कंडेंसर है या फिर कॉइल क्लीन कर रहे हैं या फिर रेडिएटर भी क्लीन कर रहे हैं तो उसके ऊपर में ऐसे करके इसको स्प्रे कर देना है। और कोशिश करिए कि जितने भी फिन्स बन रखे हैं आपकी, जितनी भी लाइन्स बन रखी है, इन सभी लाइन्स में ये सारा अच्छे तरीके से चला जाए और बढ़िया तरीके से अंदर मतलब घुस जाए अंदर। बेसिक पर्पस हमारा यही है कि कॉइल हमारी पूरी की पूरी जो है अच्छे तरीके से साफ़ होनी चाहिए और साल में एक बार आप कर लेंगे तो बहुत बढ़िया रहता है। हार्डली आपका मतलब कितना दस या बीस रुपये लगेंगे, क्योंकि सौ रुपये की अगर बॉटल आती है तो दस या बीस रुपये का सॉल्यूशन आपका एक बार में यूज़ होगा और आपकी गाड़ी कूलिंग बहुत अच्छी करेगी। अगर आप इतना नहीं करना चाहते हैं तो आप खाली पानी अगर इस पर स्प्रे कर लेंगे तब भी अच्छा रहेगा।
कंडेंसर क्लॉग होने की वजह से, मतलब यहाँ पे धूल मिट्टी जमा होने की वजह से क्या क्या इफेक्ट्स आते हैं गाड़ी की कूलिंग में, वो आपको एक वीडियो बनाऊंगा, उस वीडियो में दिखाऊंगा। तो अभी ये मैंने इसको स्प्रे कर दिया है और इसने अपना काम करना शुरू कर दिया है। स्प्रे करने के बाद में आपको कुछ नहीं करना है, खाली वेट करना है पाँच से दस मिनट के लिए। और यहाँ पे जो है आपका मतलब गुब्बारे टाइप के ऐसे बनना शुरू हो जाएंगे, फॉग टाइप का बनना शुरू हो जाएगा। बड़ा ज़बरदस्त सॉल्यूशन बनता है, झाग बनना बड़ा ज़बरदस्त झाग बनता है यहाँ पे। और ये जो झाग है यही आपकी कूल मतलब जो कंडेंसर है इसको क्लीन करेगा अच्छे तरीके से। और आप ऐसा मत सोचिए कि ये सामने सामने से क्लीन करेगा, ये जो कंडेंसर की पीछे पीछे वाली साइड है, जो इसकी बैक साइड होगी, वहाँ पे भी इसी तरह का फोम बनेगा। सामने में भी फोम बनेगा और पीछे साइड में भी फोम बनेगा। और ये जो फोम है जिस तरह से ऐसे मतलब अभी फूल रहा है, मतलब इसमें फुलावट आ रही है, ये फोम जो है इसको मिट्टी को साथ में आपकी जितनी भी अंदर फंसी होगी उसको निकालेगा। तो ये देख रहे हैं कंडेंसर के पीछे साइड में यहाँ पे भी झाग बनना शुरू हो चुका है। अभी बहुत सारा झाग बनता है इस सॉल्यूशन से, बड़ा ज़बरदस्त रहता है यार। तो अभी तो ये कुछ नहीं, अभी तो बहुत कम है, मतलब बहुत कम झाग बना है, बहुत ज़बरदस्त झाग बनता है इसके बीच में, मतलब इतना तगड़ा झाग बनेगा, मज़ा आ जाता है देख के, और बहुत अच्छी क्लीनिंग करता है। तो केमिकल वगैरह का जो यूज़ करते हैं ना, मैं आपको बता दूं, इसमें ध्यान ये रखना होता है कि आपको इसके हाथ नहीं टच करना है इसके साथ में। कोशिश करिए कि ग्लव्स वगैरह पहनिए। और ये झाग जो है देख रहे हैं अपने आप नीचे गिर रहा है, मतलब इतना हैवी हो चुका है, जितनी भी अंदर डस्ट वगैरह है वो सारी डस्ट को ये बाहर निकाल चुका है। और गाड़ी आपकी दुआएं देने वाली है यार, जो आपका एसी सिस्टम है ना, रियल में दुआएं देने वाला है, मस्त चिल्ड चलने वाला है। गर्मी आने से पहले एक बार आप काम कर लीजिए, कम से कम एक साल तक आपका ये मस्त चलता रहेगा। उसके बाद में आप खाली पानी से वॉशिंग करवाते रहिए दस पंद्रह दिन में, और आपकी जो कंडेंसर होगा वो एकदम ज़बरदस्त क्लीन रहेगा। कूलिंग कॉइल का भी तरीका होता है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। अभी इसको पाँच दस मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया है, अच्छे से झाग बन चुका है, उसके बाद में जो गिर भी चुका है, गिरने के बाद में अभी भी झाग बन रहा है बढ़िया तरीके से। तो जब तक ये पूरा काला ना पड़ जाए, मतलब ऑलमोस्ट एकदम ब्लैकिश टाइप का ना हो जाए, तब तक अपने को वेट करना है। मैक्सिमम दस मिनट लगते हैं इस प्रोसेस में। तो अभी ये देख रहे हैं कि पूरा काला काला जो डस्ट वगैरह है ना, पूरा अपनी खींच के ले आया है अंदर से, सारी डस्ट खींच के ले आ ला चुका है बाहर में। अब आपको खाली इसको पानी से वॉश करना है। तो ये जस्ट नीचे गिर रहा है बहुत सारा, तो ये सारी गंदगी है, जितनी भी हमारे कंडेंसर में गंदगी थी, ये सारी गंदगी को खींच के बाहर ले आया है। और लाने के बाद में हमारे को एकदम ज़बरदस्त कूलिंग मिलने वाली है हमारे एसी सिस्टम में। अब ये पूरा काला हो चुका है, इसके बाद में हमारे को इसे वॉश करना है। और ज़्यादा देखिए प्रेशर का यूज़ मत कीजिए, उसका कारण क्या है, फिन्स वगैरह जो होते हैं ना, उनको टेढ़े होने का चांसेस रहता है। तो ये बस खाली इतना करना है कि जिसकी गंदगी है ना वो बाहर निकल जाए। तो गार्डन होज जो आपका रहता है, गार्डन में जो आप वाटर यूज़ होज यूज़ करते हैं, उतना प्रेशर इसके लिए सफिशिएंट है। ज़्यादा प्रेशर वॉशर के साथ में अगर आप यूज़ करते हैं ना, तो फिन्स वगैरह टेढ़े होने के चांस रहते हैं, तो किस लिए फालतू में रिस्क लेना है। बस आपको इसको अच्छी तरह से धो देना है। धोने के बाद में मैं सच बता रहा हूँ, आपकी गाड़ी में जो कूलिंग होगी बहुत एफिशिएंट कूलिंग हो जाएगी। गाड़ी के जो एसी सिस्टम रहता है उसकी सर्विसेज में कुछ ज़्यादा चीज़ें नहीं रहती हैं, उसमें आपकी क्लीनिंग ही मेजर पार्ट रहता है। अगर आपकी कंडेंसर और आपका कूलिंग कॉइल अगर ये दो अच्छे तरीके से क्लीन है तो आपका ऑलमोस्ट एटी परसेंट जो जॉब है ना वो परफेक्ट हो जाती है। उसके बाद में सिर्फ एक कहानी बचती है आपके एसी फ़िल्टर की, उसको आप एक अच्छी तरह से क्लीन करके या फिर चेंज कर लीजिए, आपका एसी सालों साल मस्त चलने वाला है, कोई इसमें दिक्कत परेशानी नहीं आती है अगर वो एकदम सील है। तो ये हमारा एकदम नया एकदम चकाचक हो चुका है, मस्त एकदम कूलिंग आने वाली है।
और आप भी ये घर पे कर सकते हैं, खाली बम्पर खोलना है आपको, बम्पर खोलने के बाद में ये काम करना है। बम्पर खोलेंगे तो ईजी रहता है। और अगर आप इतने पचड़े में नहीं पड़ना चाहते तो खाली पानी से भी कंडेंसर को धो सकते हैं। तो आशा करता हूँ छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।